मंदिर की जमीन को लेकर दो परिवारों के बीच में चल रहा विवाद। विकासखंड अतरौली के ग्राम गनियाबली में मंदिर के मामले को लेकर एक ही परिवार के लोगों में विवाद चल रहा है। नीरज शर्मा पुत्र पूरन चंद्र ग्राम गनियाबली थाना अतरौली का आरोप है कि संजय पुत्र स्वर्गीय श्री राजकुमार शर्मा के मंदिर में हर समय ताला लगा रहता है, हमें पूजा करने के लिए परेशानी होती है। वहीं दूसरा पक्ष संजय शर्मा पुत्र स्वर्गीय राजकुमार शर्मा का कहना है कि मैं मंदिर का ताला हर समय खुला रखता हूं। यहां मंदिर पर कुछ लोग आकर शराब पीते हैं और गंदगी करते हैं, इस वजह से अराजक तत्वों का मंदिर में प्रवेश न हो, इसलिए मंदिर का ताला कभी मैं लगा देता हूं। इन दोनों पक्षों का जमीनी मामला न्यायालय में विचाराधीन चल रहा है।
क्या नाम है आपका?
सरोज।
कहाँ की रहने वाली हो?
यहीं गनियावली की।
क्या मामला चल रहा है आपका?
ये मामला है थाने हम थान नवाबे जाते हैं ताला लगा रहता है। आज भी गई मैं थान नवाबे और ताला लगा रहा था लौट आई वापिस हो आई मैं।
थान में ताला कौन लगा देता है?
वही संजय और डॉक्टर पप्पू लगाते हैं।
क्यों लगाते हैं थान में ताला?
ये नो कहते हैं हमारा हमारा ये तो सबका है चारा पांचों भाई का ये थान वाला।
अच्छा उनका ये कहना है कि जब कुछ लोग जो शरारती तत्व के शराब वराब पीते हैं वहाँ बैठ के इसलिए गंदगी हो जाती है इसलिए लगा देते हैं हम कुछ समय के लिए।
नहीं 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 वो तो हमारे सब बच्चे सब बाहर हैं।
तो ये कहते हैं कि कुछ समय के लिए लगा देते हैं सारे दिन खुला रहता है।
नहीं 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 बिल्कुल नहीं पूरे दिन लगा रहता है वो ताला।
जी क्या नाम है साहब का?
मेरा नाम है नीरज कुमार शर्मा गांव गनियावली जिला Aligarh तहसील अतरौली थाना अतरौली।
कहाँ के रहने वाले हो? क्या मामला है भाई साहब का?
साहब थान का और जमीन का मामला चल रहा है। थाने का ताला लगा रहता है एकदम पूजा करने जाते हैं बच्चे हमारे तो ताला लगा रहता है वहाँ दुकान पर खोल रखी इन लोगों ने तो ताला लगा देते हैं वहाँ कहीं हमारे बच्चे परेशान डोलते हैं साहब बहुत बुरी तरह।
अच्छा।
क्या करो हम तो बहुत परेशान यहाँ कहीं जाते सुनो भाई हमारी कहीं होती नहीं।
तो ताला थोड़े समय के लिए लगता है या लगा रहता है?
नहीं साहब, पूरे दिन पूरे दिन ताला लगता है जितने दिन दुकान चलती है उतने दिन ताला खुलता है वहाँ पर। देर रात ताला लगता रहता है वहाँ पर।
अच्छा।
हाँ जी।
उन लोग उन लोगों का ये कहना है कि यहाँ मंदिर पर अगर खोल देते हैं हम तो वो लोग कुछ लोग शरारती तत्व के जो है शराब वराब पीते हैं गंदगी करते हैं वहाँ।
हमारे साहब हमारे यहाँ बच्चा कोई रहता नहीं है वहाँ कौन जाएगा शराब पीने? हमारा कोई बच्चा नहीं कोई खुद बेचते हैं शराब खुद दुकान पर चला रहे हैं बड़े बेचते हैं वहाँ बैठे तो शराब खुद बेचते हैं वहाँ पर साहब। हमारा तो बच्चा ही नहीं रहता गाँव में पूरे गाँव में सब मिला दिया आप कोई बच्चा नहीं रहता हमारे यहाँ पर तो। मैं अकेला रहता हूँ यहाँ पर। एक हमारी भाभी रहती है एक हमारी बहू बहू रहती है भतीजे की बता।
और हाँ जी क्या नाम है भाई साहब का?
मेरा नाम संजय पंडित है।
ये कहाँ के रहने वाले हो?
मैं गांव गनियावली का रहने वाला हूँ। ये मेरा देवस्थान है। यहाँ पर मेरे चाचा और चाचा के बच्चे होके शराब और उसका चरस गांजे का धंधा करते थे। आज से कोरोना लगा जब से मैंने इन लोगों को हटाने के लिए यहाँ अपना खोखा रखा, अपना मकान बनाया है। और ये लोग आए दिन आके जान से मारने की धमकी देते हैं। और यहाँ पर आके देखो, मैं एक विकलांग आदमी हूँ, मैं पंद्रह बीस दिन से रोज मुझे आके धमकी दे रहे हैं। अब भी एक लाख रुपए की धमकी दे गया अभी आके चाचा।
तो भैया उनका आरोप ये है कि आप ताला लगा के रखते हो सारे दिन इसमें।
मैं ताला लगा रखे रखता हूँ। ऐसा है, मैं शाम को घर जाता हूँ तो इसमें इसीलिए ताला लगा दिया था। यहाँ जंगल में कोई रहता नहीं है, यहाँ मेरा सामान रखा हुआ रहता है भगवान जी है।
और इन लोगों का यहाँ पर कोई मैटर नहीं है, खाली ये अवैध अवैध कब्जा कर अवैध कब्जा करना चाहते हैं।
इन्हें ढक्की ना इन्होंने बनवाया ना।
ये मैंने, मेरे भाई ने, मेरे बाप ने बनवाया है। ये खाली कब्जा करना इन्होंने अपनी सारी ज़मीन बेच ली है। और ये हमारे घर के चाचा और चाचा के बच्चे दीपक दीपक, लखन, भूरा, अश्विनी और गुड्डी और नीरज और उसका नाम है भोला।
कौन लोग हैं जो कब्जा करना चाहते हैं? क्या क्या नाम है?
ये लोग सभी गैंग बना के आते हैं, दीपावली से परेशान कर रहे हैं। आए दिन इन्होंने गांव में आके आतंक मचा रखा, पूरे गांव में पूछ लो। एक औरत की इन्होंने ज़िंदगी खराब कर दी।